हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक एकर है मैं मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन और वैसनमुक्ति तग्य हूँ अकुरा में हमारा बड़ा होस्पिटल है जहां हम मांसिक रुगन को रिष्टिदारों के साथ में रखके उनका इलाज करते भरती करके और दुसरा एक हॉस्पिटल है जहां मांसिक रुगन को और शरावी लोगों को यहां व्यसनी जो है नशे वाले लोग है उनको बिना रिष्टिदार भरती करके उनका इलाज करते है आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि इच्छा मरन देना या नहीं देना इसको यूथ है 88 साल की 88 और उनकी पत्मी जो इरावती लवाटे तो दोनों भी अच्छे है मतलब उनको कोई बिमारी नहीं है मगर उनोंने राष्ट्पती के तरफ एक अरजी किये कि हमको इच्छा मरन होना है हमको भी मरने का है अब यह अच्छे है कोई बिमारी नहीं है मरना तो आखिर एक दिन हैं फिर हमको इच्छामरन देदो ऐसा होने अर्जी की हुई है दूसरे पिंपरी चिंचवड़ में रहने वाले गिलीप महता है उनको पैरलिसिस हुआ है वो बेड़ पहे कुछ महनों से अभी अच्छे होने के कोई उम्मीद नहीं है बेड़ में उनका टाइलेट व हुझे मुझे अभी मरने Ooh अरुना शान्वाग की केस तो आपको सबको मालूम है कि K.E.M. में नुर्स थी अरुना शाने़ वह कई साल कृमा में थी और biss दिन ने देना मतलब सरकार में शासन नेने उनको मुर्वति देना नहीं देना क्योंकि एक मेरे एक रिश्टिदार हैं उनकी उमर करेक पर एकटी फाइव है लेडि है और प्षले तीन साल से वो वेहोशमें वह चिल्ना थी है चिक्ती है मगर उनको यह पता नहीं कि अपन कहा उनको ना तारीख मालूम है ना दीन मालूम है ना घरवालों को किसको पहचानती है बेड में ही सब कुछ होता है उनका टॉइलेट वगरे उनको खाना खिलाते तो वो खाती है और वो बेहोश है मतलब उनका हड़ी का पैर के हड़ी का ऑपरेशन हुआ और वो ऑपरेशन के ब तो बहुत एसे लोग उनको क्या करना, जो लोग बीमार है और जो लोग बीमार, आईसी उनको बीमारी है कि उनको अच्छा होने कोई उम्मीद नहीं है, मगर होश में है, वो यदी अर्जी करते है राष्टपति के तरफ या कोट के तरफ, कि हमको मरने दो, तो उनको जो supporting medicine है वो बन कर देना वो passive euthanasia हो गया और दूसरा ही हो सकता है active euthanasia मतलब जैसा मैंने बताया कि वो लवाटे जो कपल है उनके बारे में को कोई भीमारी नहीं है मगर वो बोलते हैं कि अभी हमको ऐसा injection दो ऐसे कोई दवा ही दे दो कि जिससे हम मर जाएंगे कि अभी जिने का नहीं है अभी हम जब तक अच्छे है तब तक ठीक है हमारा कोई care लेने वाला नहीं है हमारे बाद में तो हमको भी मरने दू तो वह active euthanasia और actively उनको मरने दूना तब यह जब हमारे मतलब शासन में सरकार या राष्ट्रपति या निया एले इसके बारे में जो भी जिरने लेंगे तब लेंगे मगर अभी इसके बारे में चर्चा होना बुद जरूरी है इसमें एक पॉइंट ये भी आता है कि जो एकदम बहुत ज़्यादा depression में है जिनको खुद कुशिके बार बार वीचाराते है या किसका मतलब प्रेम प्रकरण है लव अफेर है वो ब्रेक हो गया फिर वो लोग अपलाय करते है तो भी हमको मरने दो फिर उसमें तकलिफ हो जाएंगी फिर उनको psychiatrist के तरफ बेजो उनकी condition देखो क्या है क्या नहीं और ज इसके बार में काफी सारा problem तैर हो जाएगा अभी तक तो फिलाल यही है कि मेरा विक्तिकत मानना ही है कि जिनको ऐसी बीमारी है कि जो बीमारी से वह अच्छे होने को कोई संभा होना नहीं है और तीन specialist doctors उनको certify करते है कि अभी यह जो बीमारी है इसमें से बशने के supporting है उनको जबरदस्ती खीचना और उनको जिने देना उसमें कोई मतलब नहीं है तो एक वो है और दूसरी जो है कि जिनको मालूम ही नहीं कि अपन जिरित है मतलब पहला जो है कि वह खुद होके बोलते है कि हमको मरने दो क्योंकि अभी हमारा अच्छा होना कोई संभा है टोटल बेहोश है तो उनके रिलेटिव ने अरजी किया कि बेने इनको जाने तो अभी अच्छे तो नहीं हो रहे तो उनको डॉक्टर लोगोंने स्रेटिफाय करके उनको मरने देना चाहिए तो इस तरह के यह मतलब कायदा इसका रूल नियम इसका पास होना बहुत है और लोगों ने इस तरह का मतलब डिमांड किया तो इसमें कुछ ना कुछ कायदा आके चलके रूल आया मतलब ऐसा हो सकता है तो यह जो वीडियो जो है यह वीडियो आप इतना शेयर करो इतना फैलाओ कि यह कायदा बनाने माले जो सरवच्च अपना लोकसभा है वो बन जरूर आप वाट्साप के ऊपर फेस्बूक के ऊपर शेयर करो आपको अच्छा लगा तो जरूर उसको लाइक करो शेयर करो सबस्क्राइब करो थेंक यू वेरी मच